Welcome है दोस्तों हमारे YouTube channel RK nursing academy में। दोस्तों ये हमारा टेस्ट सीरीज नंबर 21 है, टेस्ट सीरीज नंबर 21 है दोस्तों। दोस्तों इसमें हमने 50 क्वेश्चन लिए हैं, 50 प्लस क्वेश्चन है इसमें भी। दोस्तों हम डेली के डेली तीन वीडियो अपलोड कर रहे हैं, तीन से चार वीडियो हमारी डेली अपलोड हो रही हैं। तो दोस्तों ध्यान से देखें हमारा पूरा वीडियो और अंत तक बने रहें। UP NHM ANM MCQ staff nurse question answer daily हम ये जितने भी एग्जाम होने हैं आपके स्टाफ नर्स और एएनएम, Pharmacist और Lab technician सभी के लिए हम डेली की डेली तीन वीडियो अपलोड कर रहे हैं, तीन से चार और ज़्यादा ही अपलोड करने की कोशिश करते हैं ताकि आप लोगों का ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन हो सके। तो बने रहें दोस्तों हमारे वीडियो में अंत तक और बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो आइए हम शुरू करते हैं। क्वेश्चन है हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है एक उपकेंद्र स्थित होता है, एक उपकेंद्र स्थित होता है कितनी जनसंख्या पर एक उपकेंद्र स्थित होता है? जल्दी से बताएं, उत्तर अपना कमेंट बॉक्स में दें। ऑप्शन ए है तीन हज़ार से पाँच हज़ार की जनसंख्या पर, ऑप्शन बी है सत्रह सौ से दो हज़ार की जनसंख्या पर, या फिर ऑप्शन सी पैंतीस हज़ार से बयालीस हज़ार की जनसंख्या पर, या फिर ऑप्शन डी दो लाख से पाँच लाख की जनसंख्या पर। जल्दी से बताएं आंसर क्या होगा राइट। उपकेंद्र स्थित होता है कितनी जनसंख्या पर? तो ये तीन हज़ार से पाँच हज़ार की जनसंख्या पर स्थित होता है, तीन हज़ार से पाँच हज़ार की जनसंख्या पर स्थित होता है। ऑप्शन ए राइट है आपका, ऑप्शन ए राइट है। हमारा अगला क्वेश्चन है पैरासीटामोल है एक, पैरासीटामोल क्या है? जल्दी से उत्तर दें। पैरासीटामोल बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। पैरासीटामोल क्या है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन डी, बुखार के उपचार के लिए काम में ली जाने वाली एक दवा, ये ज्वरनाशी होती है पैरासीटामोल। हमारा अगला क्वेश्चन है साइडेक्स क्या है? साइडेक्स क्या है? जल्दी से बताएं साइडेक्स क्या है? ऑप्शन ए एक रासायनिक विसंक्रामक, ऑप्शन बी एक गर्भ निरोधक साधन, ऑप्शन सी है रोग प्रतिरोधकता का प्रकार, या ऑप्शन डी वैक्सीन का एक प्रकार है। जल्दी से बताएं क्या होगा आंसर इसका। साइडेक्स क्या है? तो ऑप्शन ए राइट है, एक रासायनिक विसंक्रामक है साइडेक्स। हमारा अगला क्वेश्चन है चार नंबर, कह रहा है निम्न में से बिंदुक संक्रमण द्वारा रोग संचरण का उदाहरण कौन सा है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और बार बार पढ़ा रहे हैं हम, जल्दी से बताएं, कई बार दोहराया गया क्वेश्चन। बिंदुक संक्रमण, ऑप्शन ए एचआईवी पॉजिटिव व्यक्ति के साथ असुरक्षित यौन संबंध बनाने बनाने पर एचआईवी का संचरण, या फिर ऑप्शन बी क्षय रोग से ग्रसित किस व्यक्ति के खांसने या छींकने पर क्षय रोग का संचरण, या फिर ऑप्शन सी है दूषित जल के उपयोग से अमीबियासिस का संचरण, या फिर ऑप्शन डी मच्छर द्वारा मलेरिया का संचरण। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी राइट है इसका, ऑप्शन बी क्षय रोग से ग्रसित किसी व्यक्ति के खांसने या छींकने पर क्षय रोग का संचरण, ये क्या होता है? बिंदुक संक्रमण कहते हैं, बिंदुक संक्रमण कहते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है सोर्स का पूरा नाम बताएं। सोर्स का पूरा नाम क्या होगा? S A R S, SARS.
शॉर्ट्स का पूरा नाम क्या होता है? जल्दी से बताएं क्या होता है शॉर्ट्स का पूरा नाम। पाँच का जल्दी से बताएं, पाँच नंबर का आंसर दें जल्दी से। ऑप्शन डी राइट है, गंभीर तीव्र श्वसनी सिंड्रोम। गंभीर तीव्र श्वसनी सिंड्रोम क्या होता है? सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम होता है। सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम होता है, इसका पूरा नाम होता है, जिसको हिंदी में कहा जाता है गंभीर तीव्र श्वसनी सिंड्रोम। हमारा अगला क्वेश्चन है छः नंबर, कह रहा थर्मामीटर किस काम में आता है? थर्मामीटर किस काम में आता है? जल्दी से बताएं, छः नंबर का आंसर क्या होगा? थर्मामीटर। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तापमान मापने के लिए काम में आता है। थर्मामीटर का उपयोग तापमान मापने के लिए किया जाता है। बहुत से लोग जल्दबाजी में कहो बीपी मापने के लिए करके चले आए, तो ये गलत है बिल्कुल। बहुत ही अच्छे से फ्रेश माइंड होकर, क्योंकि आपका ऑनलाइन एग्जाम हो रहा है तो बिल्कुल फ्रेश माइंड होकर आपको बैठना है और अच्छे से एग्जाम देना है, अच्छे से अटेंड किया। जितने क्वेश्चन आए वो अटेंड करें और जितने ना आए वो भी अटेंड, क्योंकि इसमें निगेटिव मार्किंग तो है नहीं। तो ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन सी राइट है, तापमान मापने के लिए, तापमान मापने के लिए थर्मामीटर का उपयोग आता है। हमारा अगला क्वेश्चन है, कौन सा गुण, कौन सा गुण नर्सिंग असिस्टेंस की पहचान होती है? किस गुण से नर्सिंग असिस्टेंस की पहचान होती है? जल्दी से बताएं आंसर क्या होगा, जल्दी से बताएं आंसर क्या होगा। ऑप्शन ए शिष्टता एवं सहयोग, ऑप्शन बी है अंतर्विवेकशीलता, ऑप्शन सी सच्चाई एवं उत्साह, ऑप्शन डी ये सभी। तो राइट आंसर क्या होंगे नर्सिंग असिस्टेंस के? ये सभी होंगे, ऑप्शन डी राइट है। अगला क्वेश्चन है आठ नंबर, कह रहा बच्चे को ठोसाहार सॉलिड फूड्स देना प्रारंभ किया जाता है। बच्चे को सॉलिड फूड देना कब प्रारंभ किया जाता है? आठ नंबर का आंसर बताएं जल्दी से, क्या होगा इसका आंसर? आठ नंबर का आंसर बताएं जल्दी से, आठ नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए राइट है, पाँचवें या छठवें माह में, पाँचवें या छठवें महीने में ठो बच्चे को ठोस आहार देना प्रारंभ कर दिया जाता है। हमारा अगला क्वेश्चन है नौ नंबर, कह रहा सदमा होने पर प्राथमिक सहायता के लिए क्या करना चाहिए? सदमा होने पर प्राथमिक सहायता के लिए क्या करना चाहिए, जल्दी से बताएं। हताहत रोगी को सिर से नीचा रखते हुए लेटी लेटी हुई अवस्था प्रदान करें। ऑप्शन बी कंबल से रोगी को ढक दें। ऑप्शन सी है भीड़ को एकत्रित ना होने दें। ऑप्शन डी है उपर्युक्त सभी। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी राइट है, उपर्युक्त सभी। अगला क्वेश्चन है हमारा, कह रहा है स्नान करने से दूर नहीं होते, स्नान करने से क्या दूर नहीं होते, जल्दी से बताएं। ऑप्शन ए शरीर के रोगाणु, ऑप्शन बी शरीर की दुर्गंध, ऑप्शन सी शरीर के पसीना, शरीर से पसीना आना, ऑप्शन डी है शरीर की धूल। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए शरीर के रोगाणु, नहाने से शरीर के रोगाणु नहीं दूर होते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है ग्यारह नंबर, कह रहा है कि किसी रोगाणु किसी रोगाणु पैथोजन को वृद्धि करने के लिए आवश्यकता नहीं होती। किसकी आवश्यकता नहीं होती? किसी रोगाणु अर्थात पैथोजन को वृद्धि करने के लिए किसकी आवश्यकता नहीं होती? जल्दी से बताएं। ऑप्शन ए है प्रकाश की, ऑप्शन बी पानी, ऑप्शन सी ऑक्सीजन या ऑप्शन डी पोषण। तो राइट आंसर है प्रकाश, प्रकाश की आवश्यकता नहीं होती है। अगला क्वेश्चन है, पट्टी प्रदान करती है, पट्टी प्रदान करती है, जल्दी से बताएं क्या होगा आंसर। ऑप्शन ए आराम और परिसंचरण में वृद्धि, ऑप्शन बी सहारा, ऑप्शन सी दबाव या ऑप्शन डी ये सभी। बारह नंबर का आंसर दें तो पट्टी जो होती है वो क्या प्रदान करती है? सहारा भी प्रदान करती है, आराम और परिसंचरण में वृद्धि, दबाव सभी प्रदान। ऑप्शन डी राइट है। हमारा अगला क्वेश्चन है तेरह नंबर, कह रहा कि एक वर्ष की आयु तक के बच्चे, इन्फेंट अर्थात एक वर्ष की आयु तक के बच्चे में हृदय गति रुकने पर एक मिनट में कितने बार हृदय क्षेत्र को बाहर से दबाना चाहिए? जल्दी से बताएं क्या होगा आंसर। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तेरह नंबर का आंसर बताएं क्या होगा। ऑप्शन बी राइट है, सौ बार। ऑप्शन बी राइट है, सौ बार दबाना चाहिए। हमारा अगला क्वेश्चन है, सही सुमेल सही सुमेल मिलाना है, इसे सुमेलित करना है। जल्दी से बताएं इसका आंसर क्या होगा। सही सुमेलित करें जल्दी से, क्या होगा इसका सही आंसर? तो क्या होगा? चार का ए, चार का जो चार नंबर है आपका, इसे ए से मिला दें। चार नंबर को आप ए से मिलाएंगे तो क्या होगा? ओपीवी को किसे है? मुख से लेने वाला टीका। ये क्या है? ओपीवी, ओपीवी मुख से लेने वाला टीका, ओरल पोलियो वायरस जो ओपीवी है, मुख से लेने वाला टीका। हमारा अगला क्वेश्चन है, सॉरी ऑप्शन है आपका आप बी, बलगम का नमूना। अब बलगम का नमूना किस में लिया जाता है? पाँच का बी हो जाएगा आपका ये क्षय रोग, टीबी का जो टीबी रोग हो जाता है तो उसमें बलगम का नमूना लिया जाता है। तो देखिए जाहिर सी बात है ऑप्शन ए राइट जा रहा है, आ, आ, एक वन का सी हो जाएगा, एक का सी हो जाएगा। ऑटोक्लेव निर्जी निर्जीवकरण, निर्जीवीकरण ऑटो जो सॉरी निर्जी व निर्जी हाँ निर्जीवीकरण हो जाएगा, निर्जीवीकरण हो जाएगा ऑटोक्लेव। एक का सी हो जाएगा, दो का डी हो जाएगा, दो का डी संक्रामक अपशिष्ट का चिकित्सालय और मच्छर कहाँ हो जाएंगे? जीव रोगवाहक है मच्छर, ये ऑप्शन ए राइट है आपका। हमारा अगला क्वेश्चन है, पानी से फैलने वाली बीमारी कौन सी है? जल्दी से बताएं पानी से फैलने वाली बीमारी कौन सी है। पंद्रह नंबर का आंसर क्या होगा? पानी से फैलने वाली बीमारी कौन सी, जल्दी बताएं। कुष्ठ रोग, कुष्ठ रोग, क्षय रोग, मलेरिया, मियादी बुखार। जल्दी से बताएं आंसर। राइट आंसर क्या होगा जल्दी से बताएं इसका। पानी से फैलने वाली बीमारी कौन सी है? तो ऑप्शन बी राइट है, मियादी बुखार, मियादी बुखार, ऑप्शन बी राइट है। हमारा अगला क्वेश्चन है, कह रहा शरीर पर ऊष्मा अर्थात हीट का प्रभाव क्या होता है? जल्दी से बताएं क्या होता है शरीर पर ऊष्मा। सोलह नंबर का जल्दी से बताएं क्या होगा आंसर। आज शरीर पर जब ऊष्मा का प्रभाव होता है, ऑप्शन ए दर्दनाशक, ऑप्शन बी रक्त परिसंचरण वर्धक या ऑप्शन सी है घाव भरना या ऑप्शन डी सभी। जल्दी से बताएं क्या होगा आंसर सोलह नंबर का। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी ये सभी।
अगला क्वेश्चन है, शरीर में मूत्र यूरिन फॉर्मेशन क्या, यूरिन यूरिन फॉर्मेशन जो होता है का कार्य किया जाता है। कह रहे हैं शरीर में मूत्र का कार्य किया जाता है, जल्दी से बताएं यूरिन फॉर्मेशन का क्या कार्य किया जाता है, किसके द्वारा किया जाता है, जल्दी से बताएं। सत्रह नंबर का आंसर आमाशय द्वारा, अग्न्याशय द्वारा, यकृत द्वारा या वृक्कों के द्वारा, जल्दी से बताएं क्या होगा आंसर। तो राइट आंसर है आपका उत्तर वृक्कों द्वारा, ये सभी ऑप्शन डी राइट है। अगला क्वेश्चन है आपका अठारह नंबर क्वेश्चन है, हड्डी के टूटने पर दिखाई देने वाला लक्षण कौन सा है? हड्डी के टूटने पर दिखाई देने वाला लक्षण कौन सा, जल्दी से बताएं। हड्डी के टूटने पर दिखाई देने वाला लक्षण कौन सा है, जल्दी से बताएं। ऑप्शन ए चोट वाले स्थान पर दर्द होना, ऑप्शन बी सूजन, ऑप्शन सी है संबंधित हाथ पैर की गतिविधि का स्तर कम हो जाना, ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी। जल्दी से बताएं क्या होगा आंसर। तो राइट आंसर है ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी, उपर्युक्त सभी, ऑप्शन डी राइट है, ऑप्शन डी राइट है। हड्डी के टूटने पर दिखाई देने वाला लक्षण जो है सभी होते हैं। अगला क्वेश्चन है उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, एक स्वस्थ वयस्क मानव में मस्तिष्क ब्रेन का लगभग वजन होता है, कितना वजन होता है जल्दी से बताएं। कह रहे एक एक कह रहे एक स्वस्थ वयस्क मानव में मस्तिष्क ब्रेन का लगभग में वजन कितना होता है। उन्नीस नंबर का आंसर जल्दी से बताएं क्या होता है। ऑप्शन ए शरीर के वजन का दो परसेंट, ऑप्शन बी शरीर के वजन का दस परसेंट, या ऑप्शन सी शरीर के वजन का साठ परसेंट, या ऑप्शन डी शरीर के वजन का नब्बे पंचानवे परसेंट। तो ये तो दोनों गलत हो गए। अब ऑप्शन ए और बी में आंसर है, तो राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन ए शरीर के वजन का दो परसेंट। हमारा अगला क्वेश्चन है, कह रहा गर्भावस्था के दौरान कैल्शियम की दैनिक आवश्यकता क्या होती है, बढ़ जाती है, घट जाती है, जल्दी से बताएं। ऑप्शन जल्दी से बताएं क्या होता है। ऑप्शन ए गर्भावस्था के दौरान कैल्शियम जो होती है दैनिक अवस्था वो बढ़ जाती है, ऑप्शन ए राइट है। अगला क्वेश्चन है आपका किस नंबर, कह रहा है निम्न में से गर्भाशय के बारे में सत्य सत्य बताइए कथन कौन सा है। गर्भाशय के बारे में सत्य कथन बताइए जल्दी से कौन सा होगा। ऑप्शन ए वयस्क मादा में इसका वजन लगभग पचास से साठ ग्राम होता है तथा इसका आकार नाशपाती जैसा होता है। ऑप्शन बी इसकी संख्या वयस्क में दो होती है तथा निषेचन की क्रिया इसी समय संपन्न इसी में संपन्न होती है। ऑप्शन सी है इसका निर्माण शुक्रजनक नलिकाओं के आपस में संयुक्त होने से होता है। ऑप्शन डी है यह एक थैलीनुमा संरचना होती है जो कि नर में नर में उदर गुहा के बाहर शिश्न के नीचे तथा जांघों के बीच में लटकती रहती है। जल्दी से बताएं क्या सही है। ऑप्शन जल्दी से बताएं किसका क्या सही है। तो ऑप्शन ए राइट है, वयस्क मादा में इसका वजन लगभग पचास से साठ ग्राम होता है तथा इसका आकार नाशपाती जैसा होता है। गर्भाशय के बारे में सत्य कथन की जांच करनी थी, ऑप्शन ए राइट है। हमारा अगला क्वेश्चन है, कह रहा निम्नलिखित में से नवजात में श्वास रोध का कारण क्या है। नवजात में श्वास रोध का कारण क्या है, जल्दी से बताएं। ऑप्शन जल्दी से बताएं, ऑप्शन आपके सामने है स्क्रीन पर। बाईस नंबर का क्या होगा आंसर? ऑप्शन ए है अवरोधित प्रसव, ऑप्शन बी है गंदे पानी का श्वसन मार्ग में चूषण, ऑप्शन सी है गर्दन के चारों ओर और नाभि नाल का सख्ती से लिपटा होना, ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी। जल्दी से बताएं क्या होगा आंसर। बाईस नंबर का डी नंबर आंसर होगा उपर्युक्त सभी। ऑप्शन हमारा क्वेश्चन नंबर तेईस है। क्वेश्चन नंबर तेईस है, टोडलर से आप क्या समझते हैं? टोडलर से आप क्या समझते हैं? जल्दी से बताएं टोडलर से आप क्या समझते हैं। तेईस नंबर का आंसर क्या होगा? तो राइट आंसर इसका ऑप्शन डी है, एक से तीन वर्ष तक के बच्चे को टोडलर कहा जाता है। हमारा अगला क्वेश्चन है पच्चीस चौबीस नंबर, कह रहा निम्न में से जोखिम युक्त गर्भावस्था है। जोखिम युक्त गर्भावस्था कौन सी होती है? जल्दी से बताएं। चौबीस नंबर का आंसर कौन सा सही होगा? ऑप्शन ए गर्भवती महिला की उम्र पैंतीस वर्ष से अधिक होना, ऑप्शन बी है महा बहुप्रसवा, ऑप्शन सी है आर एच आर ए असंगतता, ऑप्शन डी उपर्युक्त में सभी। तो राइट आंसर क्या है? ऑप्शन डी चौबीस नंबर सही है, ऑप्शन डी सही है। सब जितने हैं ए बी सी तीनों ऑप्शन राइट हैं। अगला क्वेश्चन है आरबीसी का पूरा नाम क्या है? आरबीसी का पूरा नाम क्या है? वेरी सिंपल क्वेश्चन है, जल्दी से बता दें आरबीसी का पूरा नाम क्या है। पच्चीस नंबर का आंसर जल्दी से दें। तो लाल रुधिर कणिकाएं रेड ब्लड सेल्स होती है, red blood cells, option A red blood cells. ये डब्ल्यूबीसी है, श्वेत रुधिर कणिकाएं डब्ल्यूबीसी है, डब्ल्यूबीसी होती है ये, और ये आपकी आरबीसी होती है। हमारा अगला क्वेश्चन है छब्बीस नंबर, कह रहा एक सामान्य वयस्क में डब्ल्यूबीसी की संख्या कितनी होती है? जल्दी से बताएं एक सामान्य वयस्क में डब्ल्यूबीसी की संख्या कितनी होती है? जल्दी से उत्तर दें, कितनी होती है डब्ल्यूबीसी की संख्या सामान्य वयस्क में? तो ऑप्शन बी राइट है आपका, चार हज़ार से ग्यारह हज़ार माइक्रोलीटर, चार हज़ार से ग्यारह हज़ार माइक्रोलीटर, चार हज़ार से ग्यारह हज़ार प्रति माइक्रोलीटर होती है सामान्य वयस्क में डब्ल्यूबीसी की संख्या होती है। हमारा अगला क्वेश्चन है सत्ताईस नंबर, कह रहा निम्न में से डिप्थीरिया का कारण क्या है? डिप्थीरिया का कारण क्या है? जल्दी से बताएं, आंसर दे अपना कमेंट बॉक्स में। डिप्थीरिया का कारण क्या है? जल्दी से उत्तर दें, क्या होगा इसका आंसर? सत्ताईस नंबर का आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन ए है आपका माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस नामक बैक्टीरिया, ऑप्शन बी है बोर्डिटेला पर्ट्यूसिस नामक bacteria, option C varicella zoster virus, या option D coryne bacteria Corynebacterium diphtheriae नामक बैक्टीरिया। तो डिप्थीरिया की बात हो रही तो ऑप्शन डी सही है, डिप्थीरिया नामक कोरिन बैक्टीरियम डिप्थीरिया नामक बैक्टीरिया, ऑप्शन डी राइट है। हमारा अगला क्वेश्चन है यूसेड, यूसेड का पूरा नाम पूछ रहा है कि यूसेड का पूरा नाम क्या है। यूसेड का जल्दी से बताएं यूसेड का पूरा नाम क्या है। तो ऑप्शन बी राइट है यहाँ पे, अंतर्राष्ट्रीय विकास के लिए संयुक्त राष्ट्र एजेंसी है। यूसेड का पूरा नाम है अंतर्राष्ट्रीय विकास के लिए संयुक्त राज्य एजेंसी है। हमारा अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, अगला क्वेश्चन है उनतीस नंबर, भारत सरकार द्वारा निम्न में से कौन सा राष्ट्रीय स्वास्थ्य कार्यक्रम वर्ष उन्नीस सौ पचहत्तर में प्रारंभ किया गया था? जल्दी से बताएं भारत सरकार द्वारा निम्न में से कौन सा राष्ट्रीय स्वास्थ्य कार्यक्रम वर्ष उन्नीस सौ पचहत्तर में प्रारंभ किया गया था? उनतीस नंबर का जल्दी से आंसर बताएं क्या होगा उनतीस का।
ऑप्शन सी राइट है, समेकित समेकित बाल विकास योजना, समेकित बाल विकास योजना। ऑप्शन सी राइट है, समेकित बाल विकास योजना। अगला क्वेश्चन है हमारा तीस नंबर क्वेश्चन है, कह रहा कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सी दवा एंटी फंगल दवा का उदाहरण है? निम्नलिखित में से कौन सी दवा एंटी फंगल दवा का उदाहरण है? जल्दी से बताएं। तीस नंबर का आंसर क्या होगा? जल्दी से बताएं। एंटी फंगल दवा का उदाहरण कौन सा है? तो ये सभी एंटी फंगल दवा के उदाहरण है। ऑप्शन डी राइट है आपका, ऑप्शन डी राइट है। ये सभी आप देख लिए स्क्रीन पर, क्वेश्चन आंसर ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से बताएं क्या होगा। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन डी होगा, ये सभी हैं एंटी फंगल दवा के उदाहरण हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, कह निम्नलिखित वाक्यों में से क्वाशियोरकर के बारे में सही वाक्य बताएं। क्वाशियोरकर के क्वाशियोरकर जो बीमारी है उसके बारे में सही वाक्य बताएं। इकतीस नंबर का क्या होगा आंसर, जल्दी से बताएं। ऑप्शन ए या प्रोटीन की कमी से होने वाली बीमारी है। ऑप्शन बी है यह बच्चों में पाई जाने वाली एक संक्रामक सामान्य संक्रामक बीमारी है। ऑप्शन सी या एक जन्मजात विकृति है, या ऑप्शन डी इसमें इसमें बच्चे से सीरम बिलीरुबिन स्तर सामान्य से सामान्य की तुलना में बढ़ जाता है। तो राइट आंसर क्या होगा जल्दी से बताएं, कमेंट बॉक्स में उत्तर दे अपना। ऑप्शन ए राइट है, यह एक प्रोटीन की कमी से होने वाली बीमारी है। क्वाशियोरकर जो बीमारी है ये प्रोटीन से होने वाली एक बीमारी है। हमारा अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है हमारा क्या है, निम्नलिखित में से किस अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य एजेंसी ने गोबी का नाम रणनीति बनाई? गोबी नामक रणनीति बनाई है, किसने बनाई गोबी नामक रणनीति? गोबी का हमने फुल फॉर्म बता दिया है पिछले वीडियो में, गोबी का फुल फॉर्म हमने बता दिया है पिछले वीडियो में। और कमेंट करके आप गोबी का पूरा नाम बताएं, गोबी का पूरा नाम कमेंट कमेंट में बताएं आप लोग कि गोबी का फुल फॉर्म क्या होगा, पूरा नाम क्या होगा। तो आइए हम बताते हैं इसका क्या होगा आंसर। आंसर क्या होगा? बत्तीस नंबर का यूनिसेफ, बत्तीस नंबर का जो आंसर है वो यूनिसेफ होगा। हमारा अगला क्वेश्चन है, कह निम्नलिखित में से नवजात में पाई जाने वाली मूत्री जनन तंत्र से संबंधित जन्मजात विकृतियां हैं। तैंतीस नंबर का क्या होगा आंसर, जल्दी से बताएं तैंतीस नंबर का आंसर क्या होगा। तो ऑप्शन डी आपका राइट है, एपिस्पेडियास एवं हाइपोस्पेडियास, एपिस्पेडियास एवं हाइपोपेडियास। ऑप्शन डी राइट है, ऑप्शन डी राइट है। अच्छे से देख लें इसे और अच्छे से पढ़ लें क्वेश्चन को, और ये बार बार दोहरा दें ताकि आपको कंठस्थ हो जाए, अच्छे से याद हो जाए। बीडी का अर्थ क्या होता है? बीडी का अर्थ क्या होता है जल्दी से बताएं। चौंतीस नंबर क्या होगा आंसर? बीडी का अर्थ क्या होता है? बीडी का अर्थ होता है दिन में दो बार, दिन में दो बार। बीडी का अर्थ होता है दिन में दो बार। हमारा अगला क्वेश्चन है, शरीर की सूक्ष्मतम स्मॉलेस्ट संरचनात्मक एवं कार्यात्मक इकाई होती है। जल्दी से बताएं क्या होगी शरीर की सूक्ष्मतम संरचनात्मक एवं कार्यात्मक इकाई क्या होगी? पैंतीस का आंसर जल्दी से बताएं। ऑप्शन सी राइट है कोसा, ऑप्शन सी राइट है कोसा। हमारा अगला क्वेश्चन है छत्तीस नंबर क्वेश्चन, करा निम्न में से कौन परिचर्या दल नर्सिंग टीम का सदस्य नहीं होती? जल्दी से बताएं नर्सिंग टीम का सदस्य कौन नहीं होता। छत्तीस का आंसर क्या है?
तो ऑप्शन बी राइट है। काय चिकित्सक, काय चिकित्सक ये है जो नर्सिंग टीम का सदस्य नहीं होती, काय चिकित्सक, ऑप्शन बी राइट है। हमारा अगला क्वेश्चन है सैंतीस नंबर, कंकाल पेशियां होती हैं, कंकाल पेशियां होती हैं कैसी होती हैं कंकाल पेशियां? सैंतीस का जल्दी से बताएं आंसर क्या है। कंकाल पेशियां कैसी होती हैं, जल्दी से उत्तर दें। तो ऑप्शन सी राइट है, ऐच्छिक पेशियां होती हैं। जो कंकाल पेशियां हैं ये ऐच्छिक पेशियां होती हैं। अड़तीस नंबर देखिए, फिर मैचिंग करने के लिए आ गया, मिलान करने के लिए आ गया, सुमेलित कीजिए, जल्दी से बताएं। अड़तीस नंबर का आंसर जल्दी से बताएं, सुमेल करें जल्दी से, क्या होगा इसका आंसर? देखिए दो को, दो का जो पहला, पहला ऑप्शन आपका है, दो का ए से मिला दें, दो को ए से मिला दें। जन्म के समय क्या बीसीजी का टीका लगाया था जन्म के तुरंत बाद? आपका एक का फर्स्ट का बी, फर्स्ट का एल्बेंडाजोल, एल्बेंडाजोल क्या होती है? कृमि नाशक नाशक होती है, पेट में कीड़े वगैरह होते हैं उसे खत्म करने का काम करती है एल्बेंडाजोल टेबलेट। और पाँच का सी, पाँच का सी, अब देखिए पाँच नंबर कहाँ पे, पाँच नंबर ये आपका पेट की मरोड़, जो पेट की मरोड़ होती है उसको सही करने का काम क्या करता है? पाँच का सी है आपका ये, पाँच का सी नंबर, पेट की मरोड़ को जो टेबलेट है डाइसाइक्लोमिन, डाइसाइक्लोमिन जो टेबलेट है ये पेट की मरोड़ को सही करती है, डाइसाइक्लोमिन। अब बची क्लोरा क्लोरमफेनिकॉल, क्लोरमफेनिकॉल किसमें काम आती है? तो ये तीन के डी, तीन का डी एंटीबायोटिक है। क्लोरमफेनिकॉल क्या है? ये एंटीबायोटिक है। पैरासीटामोल ये ज्वर एवं दर्दनाशक होती है, ज्वर एवं दर्दनाशक होती है। क्या होती है पैरासीटामोल? ज्वर एवं दर्दनाशक। ऑप्शन ए ही राइट है, ऑप्शन ए सही है। हमारा अगला क्वेश्चन है उनतालीस नंबर, कह रहा रोगी के दांतों को ब्रश से साफ करने पर आप परिचारिका नर्स को क्या बताएंगे? रोगी के दांतों को ब्रश से साफ करने पर आप परिचारिका अर्थात नर्स को क्या बताएंगे? जल्दी से उत्तर दें। उनतालीस नंबर का आंसर क्या होगा? उनतालीस नंबर का ऑप्शन ए है मसूड़ों से रक्त स्राव, सूजन, सूजन या उनके लाल होने को। ऑप्शन बी जीभ या मुंह के सफ़ेद धब्बों, छोबड़ों या घावों को। ऑप्शन सी है होंठों की शुष्कता, चटकन, सूजन या छालों को। ऑप्शन डी है उपरोक्त सब, उपर्युक्त सभी। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी। रोगी के दांतों को ब्रश से साफ करने पर आप परिचारिका नर्स को क्या बताएंगे? देखिए ये सारी समस्याएं हैं, आपका ऑप्शन जो होगा आपका आंसर राइट होगा, ऑप्शन डी नंबर आपका आंसर राइट होगा, ये सभी उपर्युक्त सभी। अगला क्वेश्चन है हमारा चालीस नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है कौन सी सामग्री रोगी के बिस्तर की नहीं होती? कौन सी सामग्री है जो रोगी के बिस्तर की नहीं होती? जल्दी से अपना उत्तर दें। कौन सी सामग्री है जो रोगी के बिस्तर की नहीं होती है? जल्दी से उत्तर दें। ऑप्शन ए है चटाई गद्दी, ऑप्शन बी नीचे की चादर, ऑप्शन सी प्लास्टिक की निकालने योग्य चादर, ऑप्शन डी रुई का बंडल। तो यही गलत है, जो रोगी की नहीं होती है सामग्री रोगी के बिस्तर की नहीं होती है, रोगी के बिस्तर की जो है रुई का बंडल ये नहीं होती। ऑप्शन डी राइट है। हमारा अगला क्वेश्चन है रक्त रक्त जमने का सामान्य समय होता है।
रक्त का जम, रक्त जमने का सामान्य समय क्या होता है? जल्दी से बताएं, उत्तर दें जल्दी से, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ऑप्शन ए दो तीन सेकेंड, ऑप्शन बी दो से तीन तीन मिनट, ऑप्शन सी है तीन से छः मिनट या ऑप्शन डी है पाँच से आठ मिनट। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन सी राइट है, तीन से छः मिनट होते हैं। रक्त जमने में तीन से छः मिनट का समय लग जाता है। अगला क्वेश्चन है, कह रहा रोगी की परीक्षा के लिए क्या करेंगे? रोगी की परीक्षा, रोगी की परीक्षा के लिए क्या करेंगे? ऑप्शन ए रोगी को मूत्र त्याग कराना, ऑप्शन बी रोगी के कपड़े उतारने के लिए पूछना, ऑप्शन सी है रोगी को ढकना या ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी। जल्दी से बताएं बयालीस नंबर का आंसर क्या होगा? बयालीस का ऑप्शन डी राइट है, उपर्युक्त सभी। आप रोगी की परीक्षा के लिए क्या करेंगे? तो उपर्युक्त सभी, जो जो दिए तीनों ए व बी, ए बी और सी तीनों राइट है। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी राइट है, उपर्युक्त सभी। अगला क्वेश्चन है हमारा, खाली स्थान है, ग्राम एक औंस के बराबर होता है। कौन सा कितने ग्राम एक औंस के बराबर होता है? जल्दी से बताएं कितने ग्राम एक औंस के बराबर होता है। तो राइट आंसर होगा आपका तीस ग्राम। तीस ग्राम एक औंस के बराबर होता है। यहाँ पे तीस ग्राम जो होता है वो एक औंस के बराबर होता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, पायरिया किस अंग से संबंधित बीमारी है? जो पायरिया वो किस अंग से संबंधित बीमारी है? तो बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, सभी को पता है कि दांतों में होता है पायरिया। कहाँ होता है? दांतों में हो जाता है पायरिया। अगला क्वेश्चन है आपका पैंतालीस नंबर, निम्न में कह रहे निम्न में से मनुष्य श्वसन प्रक्रिया के दौरान कौन सी गैस बाहर छोड़ता है? निम्न में से मनुष्य श्वसन प्रक्रिया के दौरान कौन सी गैस बाहर छोड़ता है? जल्दी से बताएं कौन सी गैस बाहर छोड़ता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से उत्तर दें और सिंपल क्वेश्चन है। ऑप्शन सी राइट है, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ता है और ऑक्सीजन अंदर लेता है। अगला क्वेश्चन है आपका छियालीस नंबर क्वेश्चन, निम्न में से विटामिन डी के बारे में सही वाक्य बताएं। विटामिन डी के बारे में क्या सही है? ऑप्शन ए है आपका, यह वसा विलेय विटामिन है जिसे रेटिनॉल के नाम से भी जाना जाता है। तो विटामिन डी का नाम रेटिनॉल, रेटिनॉल नहीं है। जो विटामिन डी का नाम है वो रेटिनॉल नहीं है। विटामिन ए को रेटिनॉल कहा जाता है। विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या होता है? रेटिनॉल होता है। तो ऑप्शन ए गलत हो गया। सूर्य का प्रकाश इस विटामिन का अच्छा स्रोत है। विटामिन डी का जो अच्छा स्रोत है वो क्या है? सूर्य का प्रकाश। ऑप्शन बी राइट है। ऑप्शन बी राइट है। छियालीस नंबर का ऑप्शन बी राइट है। सूर्य का प्रकाश इसका अच्छा स्रोत है। ऑप्शन बी राइट है, विटामिन डी। हमारा अगला क्वेश्चन है, पीपीएच का अर्थ क्या होता है? पीपीएच का अर्थ क्या होता है? जल्दी से बताएं उत्तर। बहुत बार क्वेश्चन ये दोहरा चुके हैं, जल्दी से बताएं कमेंट बॉक्स में क्या होगा आंसर इसका राइट। ऑप्शन बी राइट होगा, प्रसव पश्चात रक्तस्राव, पीपीएच। हमारा अगला क्वेश्चन पीपीएच का फुल फॉर्म भी बताएं कमेंट में क्या होता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, कह रहा निम्न में से फोर्सेप्स, निम्न में से फोर्सेप्स डिलीवरी के लिए आवश्यक शर्त है। निम्न में से फोर्सेप्स डिलीवरी के लिए आवश्यक शर्त क्या है? जल्दी से बताएं उत्तर कमेंट में। ऑप्शन ए सर्विक्स पूर्ण विस्तारित होनी चाहिए, ऑप्शन बी झिल्लियाँ फटी हुई होनी चाहिए, या ऑप्शन सी है सिर श्रोणी असंगतता अनुपस्थित होनी चाहिए, ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी। अड़तालीस नंबर का आंसर जल्दी से बताएं क्या होगा इसका। फोर्सेप्स डिलीवरी के लिए आवश्यक शर्तें क्या होंगी? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन डी, ये सभी शर्तें आवश्यक होती हैं। अगला क्वेश्चन है उनचास नंबर, कह रहे मोनोलियासिस का एक कारण है। मोनोलियासिस का कारण है, जल्दी से बताएं क्या होगा। मोनोलियासिस का कारण क्या होता है? जल्दी से उत्तर दें क्या होगा। ऑप्शन आपके सामने हेपेटाइटिस बी वायरस या फिर कैंडिडा एल्बिकेंस या फिर ऑप्शन सी है टाइकोमोनास, टाइकोमोनास होता है, या फिर इनमें से कोई नहीं। जल्दी से उत्तर दें क्या होगा। हेपेटाइटिस बी, ऑप्शन बी है Candida albicans, option C trichomonas. तो राइट आंसर है आपका option B Candida albicans moniliasis का कारण है। हमारा अगला क्वेश्चन है पचास नंबर, निम्न में कह रहे निम्न में से बहु गर्भावस्था की जटिलता है। बहु गर्भावस्था की जटिलता क्या है? जल्दी से उत्तर दें क्या होती है बहु गर्भावस्था की जटिलता। ऑप्शन ए प्रसव की अवधि बढ़ जाना, ऑप्शन बी समय पूर्व प्रसव, ऑप्शन सी एपीएच एवं पीपीएच, ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी। जल्दी से उत्तर दें क्या होगा कमेंट बॉक्स में पचास का आंसर बताएं। तो उपर्युक्त सभी, उपर्युक्त सभी, डी नंबर राइट है। हमारा अगला क्वेश्चन है इक्यावन नंबर क्वेश्चन है, आईसीडीएस का पूरा नाम बताएं। आईसीडीएस का पूरा नाम बताएं। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, जल्दी से बताएं क्या होगा इसका आंसर। आईसीडीएस का पूरा नाम, option A international child development services, option B integrated city development services, या फिर option C integrated child demand services, या ऑप्शन डी है आपका इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज। जल्दी से बताएं क्या होगा आंसर इसका। आईसीडीएस का पूरा नाम क्या होगा? तो राइट आंसर है आपका option D, option D right है, integrated child development services, integrated child development services होगा, ऑप्शन डी आपका राइट है।